हेलो दोस्तों, कैसे आप सब? उम्मीद कर रहा हूँ कि दोस्तों आप सब लोग बढ़िया होंगे। दोस्तों मैं हूँ सुशांत, आप सभी को हमारे चैनल पर फिर से स्वागत है। दोस्तों लास्ट वीडियो में मैं आपको बताया था कि विंटर में हम किस तरह से हमारे जो ऑस्ट्रेलियन बजीज है उनको केयर हम किस तरह से कर सकते हैं, पूरा ही डिटेल्स में आपको बताया था। कोई दोस्त अगर नहीं देखे होंगे तो उस वीडियो को तो ज़रूर जाके देखिए, बहुत ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो है। क्योंकि दोस्त, दोस्तों अभी सर्दियाँ शुरू हो गया है, उस हिसाब से सारे बजीज हो, फिंचेस हो, कॉकटेल, लव बर्ड, इस तरह से बहुत सारे जो बर्ड्स है उन्होंने ब्रीडिंग कर, करना स्टार्ट कर दिया है। अभी तकरीबन नवंबर से उनके ब्रीडिंग स्टार्ट हो जाता है। तो ये सब देखते हुए मैंने आपके लिए बनाया हुआ हूँ किस तरह से हम बजीज के अच्छी तरह से ब्रीड ले सकते हैं। और मैं कुछ पॉइंट्स आपको बताऊंगा, कुछ पांच पॉइंट्स आपको बताऊंगा जो कि आपको Budgies Breeding में बहुत ही हेल्प करेगा और आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट देगा उस। तो ठीक है, चलिए बिना देर किए हुए दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों चैनल पे अगर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और पास वाले जो बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस कर लीजिए ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूं दोस्तों आपके मोबाइल या नोटिफिकेशन तक ज़रूर पहुंच जाए। ठीक है, तो दोस्तों चलिए हम वीडियो को फिर से शुरू करते हैं। तो पहली बात है Budgies Breeding में सबसे पहली बात है कि आप अगर कॉलोनी में शुरू करते हैं, मैक्सिमम जो हॉबिस्ट होते हैं, जो ब्रीडर्स होते हैं, वो मैक्सिमम कॉलोनी ब्रीडिंग करते हैं। तो कॉलोनी ब्रीडिंग में मैं आपको बता देता हूँ कि कॉलोनी मतलब कि एक साथ का, काफ़ी सारे बर्ड्स को छोड़ना, एक साथ काफ़ी सारे बर्ड्स के साथ ब्रीड लेना, उसको बोला जाता है कॉलोनी। ठीक है, तो अगर आप कॉलोनी में बर्ड्स छोड़ते हो तो आप ट्राई कीजिए कि सेम एज के बर्ड्स आप छोड़िए। ठीक है, अगर आप सेमी अडल्ट छोड़ते हैं तो सेमी अडल्ट छोड़िए, अगर आप अडल्ट स्टेज के बाद छोड़ते हैं तो अडल्ट स्टेज के बाद ही छोड़िए। ठीक है, तो इस तरह से आप सेम एज के बाद छोड़िए, क्योंकि अडल्ट के साथ यंग पेयर रखेंगे तो वो मारामारी हो जाएंगे, बहुत खून खराबा हो जाएगा कॉलोनी के अंदर और आपके बजीज काफ़ी सारे नष्ट हो जाएंगे। ठीक है, तो ट्राई कीजिए कि पहली बात है सेम एज का बजीज आप छोड़िए और आपके जो ब्रीडिंग है वो सेम एज बजीज से बहुत ही अच्छा आएगा। ठीक है, तो दूसरे जो पॉइंट है उसके बारे में चलिए बात करते हैं। आप लोग मेल फीमेल कंफर्म होना बहुत ही ज़रूरी है। मेल फीमेल आपको कंफर्मेशन होने से आपके जो ब्रीडिंग है वो बहुत ही अच्छा आएगा। ठीक है, क्योंकि आ, अगर मेल ज़्यादा हो या अगर फीमेल ज़्यादा हो तो कॉलोनी में बहुत दिक्कत आ जाएगी, वो खून खराबा भी ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि लड़ाई वगैरह कॉलोनी में ज़्यादा होता है। तो कोशिश कीजिए कि मेल जितना फीमेल जितना सेम रेशियो में छोड़े, मतलब कि सेम सेम जितना मेल छोड़ेंगे उतना ही फीमेल आप छोड़िए, इस तरह से रेशियो में छोड़े, ठीक है। तो ब्रीडिंग इस तरह से दोस्तों अच्छा आएगा, मेल फीमेल कंफर्म करके छोड़िए। तो दोस्तों चलिए तीसरे पॉइंट पे हम बात करते हैं। दोस्तों तीसरे जो पॉइंट है Budgies Breeding में वो है कि जब आप शुरू कर दिए मेल फीमेल कंफर्मेशन तो उसके बाद आपको डिवार्मिंग करना है अपने बर्ड्स को, ठीक है, क्योंकि डिवार्मिंग मोस्ट इम्पोर्टेंट है। अगर आपके बर्ड्स डिवार्मिंग नहीं किए होंगे तो वो ब्रीडिंग मोड, मोड पे नहीं आएंगे। तो तीसरी पॉइंट है दोस्तों डिवार्मिंग कीजिए। एक आता है अल्बेंडाजोल ओरल सस्पेंशन एक मिलता है, अल्बोमार है एक, पोल्ट्री में, पोल्ट्री के दुकान पे आपको मिल जाएगा। अल्बोमार एक मेडिसिन है, वो आप लाइए और उसको एक ढक्कन आपको दस पेयर के हिसाब से एक ढक्कन आपको देना है। बिल्कुल ही प्यासा रखना है अपने बर्ड्स को, अपने Budgies बर्ड को बिल्कुल ही प्यासा रखना है, उस तरह से आपको देना है, डिवार्मिंग करना है, ठीक है। डिवार्मिंग करने के दो दिन पहले आपको लिवर टॉनिक चलाना है और दो दिन बाद आपको फिर से लिवर टॉनिक चलाना है। तो दोस्तों इस तरह से डिवार्मिंग कीजिए, आपके बर्ड्स जो है बहुत ही फास्ट ब्रीडिंग शुरू कर देंगे। अगर कोई बर्ड अगर नहीं भी ब्रीडिंग कर रहे होंगे तो डिवार्मिंग के बाद वो जल्द ही जल्द ब्रीडिंग पे आ जाएंगे और ब्रीडिंग मोड पे भी आ जाएंगे। तो दोस्तों चलिए चौथे नंबर के जो पॉइंट है उस पॉइंट के बारे में बात करते हैं। उसके बाद आ गया दोस्तों कैल्शियम, ठीक है। तो ब्रीडिंग के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट है कि आप अपने बर्ड्स को कैल्शियम प्रोवाइड करें। कैल्शियम तौर पे आप कुछ लिक्विड सोर्स आप दे सकते हैं, लिक्विड सप्लीमेंट दे सकते हैं। मार्केट में बहुत सारे कैल्शियम सिरप अवेलेबल है, वो आप ले सकते हैं। या फिर स्टार फार्म का जो एक आता है कैल्शियम कैल्सी प्लस, वो भी आप देख सकते हैं, वो बहुत ही अच्छा काम करता है। या फिर आप दुकान पे पेट शॉप पे मिल जाता है समुद्री फेना, जो समुद्री झाग बोलता है, कटल फिश बोन जिसको बोलते हैं, वो भी आप अपने जो केज कॉलोनी है वहाँ पे आप लगा सकते हैं। और ये जो है वो Budgies Breeding में कैल्शियम का बहुत ही महत्वपूर्ण रखता है, तो इसलिए आप कैल्शियम देना बहुत ही ज़रूरत है। तो दोस्तों चलिए हम फिफ्थ जो लास्ट पॉइंट है उसके बारे में बात करते हैं। जो पांचवा जो पॉइंट है दोस्तों वो है सॉफ्ट फूड, ठीक है।
क्योंकि ब्रीडिंग में जब बर्ड्स आता है तो सॉफ्ट फूड आपको देना बहुत ही ज़रूरत है। सॉफ्ट फूड में आप दे सकते हैं एग फूड हो गया, वो एक बहुत ही अच्छा ब्रीडिंग के लिए मैं लास्ट वीडियो में बताया था कि एग फूड एक बहुत ही अच्छा चीज़ होता है बर्ड ब्रीडिंग में, ठीक है। क्योंकि एनिमल प्रोटीन चाहिए बर्ड को, जब नेचर में जब बर्ड घूमते हैं वो छोटे बड़े कीट कीड़े जो होते हैं उनको खाते हैं, ठीक है। तो हम तो कीड़े वगैरह नहीं कलेक्ट कर सकते हैं, तो इसीलिए हम बर्ड्स को एक फूड से जो प्रोटीन होता है उसको हम प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। एक फूड दीजिए और पालक दीजिए, वो भी एक बहुत ही प्रोटीन का एक सोर्स है। उसके साथ साथ आप कुछ गाजर, कुछ भुट्टा है वो भी आप थोड़े मात्रा में दे सकते हैं। चावल है जो भात बोलते हैं वो भी आप दे सकते हैं। तो इस तरह से कई सारे सॉफ्ट फूड है जिसके बारे में हम बाद में एक वीडियो बना के बात करेंगे। तो दोस्तों ये था कुछ पांचवा पॉइंट। ये जो पांच पॉइंट है ये चीज़ों को दोस्तों आप फॉलो अप कीजिए। इसके बाद में दोस्तों देखेंगे कि आपके जो बजीज बार्ड जो नहीं कर रहे हैं ब्रीडिंग वो जल्द ही जल्द स्टार्ट कर देंगे और आपके जो कॉलोनी में बच्चे ज़रूर देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों अगर कोई और टॉपिक के बारे में जानना है तो मुझे ज़रूर कमेंट पे बताएं और इंस्टाग्राम का लिंक भी मैं नीचे दे दिया हूँ। कोई दोस्त अगर फॉलो नहीं किए हुए हैं तो जल्द से जल्द फॉलो कर लीजिए, क्योंकि बहुत सारे अपडेट मैं वहाँ पे देता हूँ, ठीक है। कोई सेल वगैरह है, कोई बात सेल के लिए अवेलेबल है, वो सारे के डिटेल्स मैं भी इंस्टाग्राम पे देता हूँ। तो दोस्तों चलिए मिलते हैं। वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक कीजिए, सबके साथ शेयर कीजिए दोस्तों। फिर मिलते हैं और एक नए वीडियो नए टॉपिक के साथ। तक के लिए दोस्तों thank you so much, thank you for watching this video.